अस्सलाम वालेकुम students, आज हम स्टार्ट करें MGT 502 का Lecture No 23। इसकी हेडिंग है लीडरशिप एप्लीकेशन। ठीक है, लीडरशिप के बारे में हमने 22 में सारा लेक्चर में पढ़ लिया था कि लीडरशिप एक बेस्ट लीडर क्या होता है, उसकी क्वालिटीज़, उसके ट्रेट्स वगैरह सारे हमने रीड किए थे। अब उसके एप्लीकेशन है। ठीक है, अब ये 22 का सारा ओवरव्यू आपको दिया गया है और उसके बाद आपको बिहेवियरल थ्योरीज हमने पीछे लेक्चर में 22 में पढ़ी थी, वही स्टेट थी, उसमें आया था इनिशिएटिंग स्ट्रक्चर आता था और कंसिडरेशन आता था। इनिशिएटिंग स्ट्रक्चर में जो था वो ऐसे ऐसे लीडर्स होते हैं जो सिर्फ अपने काम को, उनको सिर्फ अपना काम चाहिए होता है, उनको सिर्फ टास्क से गर्ज होती है, उनको जो है वो ये नहीं होता कि अगर किसी की तबीयत ख़राब है तो वो थोड़ा कंप्रोमाइज़ कर ले या फिर कुछ ऐसा, तो उन वो कंप्रोमाइज़ करने वाले नहीं होते, वो सिर्फ अपने टास्क को लेके उसको सिर्फ उनको सिर्फ अपने काम तक गर्ज होती है। ठीक है, और कंसिडरेशन में ये था ऐसे लीडर्स होते हैं जो दूसरों को कंफर्ट का भी ख्याल कर रहे होते हैं, अगर उनको कोई प्रॉब्लम है तो वो उनको भी सोल्व कर रहे होते हैं। ठीक है, और उन सेल्फ रिस्पेक्ट दे रहे होते हैं उनको। ठीक है, वो ज़्यादा कंप्रोमाइज़ करने वाले होते हैं। ठीक है, अब यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन में हमने पढ़ा था एम्प्लॉय ओरिएंटेशन में होती है कि जो एम्प्लॉयज़ के कंफर्ट का ख्याल कर रहे होते हैं। ठीक है, इनमें सिर्फ जो है ओहियो स्टेट में और मिशिगन में इनमें सिर्फ नेम का फ़र्क है, बाकी वो वही है सारा। जैसे एम्प्लॉय ओरिएंटेशन में एम्प्लॉयज़ के कंफर्ट का ख्याल कर रहे होते हैं, उनकी प्रॉब्लम जो आ रही होती है उनको सोल्व कर रहे होते हैं और हर लिहाज से उनके अगर उन इन बोनस वगैरह का भी ख्याल कर रहे होते हैं, रिवार्ड सिस्टम का भी वो ज़्यादा ख्याल कर रहे होते हैं, उनको सेल्फ रिस्पेक्ट दे रहे होते हैं, मतलब ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। जबकि प्रोडक्शन में वही है कि उनको ऐसे इसमें जो है मैनेजर्स को सिर्फ सॉरी लीडर्स को सिर्फ उनका वर्क के हद तक ही होता है। ठीक है, गर्ज होती है। अब टर्सरी लीडरशिप में आ जाता है कि आपकी एम्बिशन एंड एनर्जी आ जाती है, आप मेरे होनेस्टी एंड इंटीग्रिटी आ जाती है, इंटेलिजेंस, ये सारी चीज़ें आप में मौजूद होती हैं एक बेस्ट लीडर में। ठीक है, आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस मौजूद होता है, आप जो रेलिवेंट नॉलेज होता है, डिज़ायर टू लीड होती है। अब हमारे पास आ जाते हैं कॉन्टीजेंसी थ्योरी में पाथ गोल थ्योरी, पहली पाथ गोल थ्योरी। ठीक है, अब आपने कोई टास्क वगैरह करना है, उसके उस तक पहुंचने के लिए जो रास्ता होता है वो आपको लीडर दे रहा होता है। ठीक है, उसको हम बोलते हैं पाथ गोल थ्योरी। जैसे नाम से ही जाहिर है, रास्ता, पाथ रास्ता, मतलब आपने कोई गोल अचीव करना है, अगर कोई टास्क को अपने हैंड सोल्व करना है तो वहाँ तक पहुंचने के लिए जो रास्ता आपने अपनाना होता है, ठीक है, उस रास्ते को हम कहते हैं पाथ गोल थ्योरी। ठीक है, इसमें हमने it is the model leadership which extract key elements from the Ohio State. इसमें की एलिमेंट ओहियो स्टेट में आ जाते हैं कि कुछ मैनेजर्स होते हैं वो सिर्फ उनको काम की हद तक होता है, ज़्यादा मूडी होते हैं कह दें और फ्रेंडली नहीं होते हैं, सिर्फ ज़्यादा अपने सिर्फ काम से गर्ज रखते हैं। और दूसरी तरफ कंसिडरेशन में आ जाता है वो लोग मेंबर्स होते हैं, वो लीडर्स होते हैं जो कंफर्ट काम के साथ साथ लोगों के कंफर्ट का भी ख्याल कर रहे होते हैं। ठीक है, उनके जो प्रॉब्लम आ रहे हैं तो उनको भी सोल्व कर रहे होते हैं। तो मतलब ये की एलिमेंट्स है, दोनों किस्म के लीडर्स होते हैं और दोनों किस्म के लीडर्स के अंडर जो है वो लोग काम कर रहे होते हैं। तो ये चीज़ आ जाती है इसमें।
आगे the part the part The term path goal theory is derived from the beliefs and that effective leaders clarify the path to their follower achieve their work goals. ठीक है, जो फॉलोअर जो होते हैं वो उनके वर्क गोल को अचीव कर रहे होते हैं। वो रास्ता, एक लीडर है वो रास्ता रहनुमाई कर रहा होता है, ठीक है, रास्ता बता रहा होता है आपको, अगर प्रॉब्लम आ रही है उसके प्रॉब्लम के अल्टरनेटिव्स भी बता रहा होता है, ठीक है आपको, तो और उस रास्ते से फिर आप वैसे वैसे काम करके अपने गोल्स तक या अपने टास्क तक आप पहुँच जाते हैं, ठीक है, उसको अचीव कर लेते हैं। तो ये चीज़ इसमें बताया गया है। उसके बाद आप जो बेस्ट लीडर होता है उसमें वो अपना इन्वायरमेंट इस तरह का क्रिएट कर रहा होता है कि उनको अगर वो वर्कर्स के साथ काम कर रहा होता है तो वो दूसरे बंदे को ये नहीं पता होता कि वर्कर कौन कौन सा है और लीडर कौन सा है। मतलब इतने अच्छे से खुद को इन्वॉल्व कर ला कर लेता है, एक फ्रेंडली माहौल क्रिएट कर लेता है, ठीक है। वर्कर से भी ऐसी बातें बातचीत कर रहा होता है काम के सिलसिले में भी वैसे भी, और वर्कर्स जो होते हैं वो अपनी बातें बात वगैरह शेयर कर लेते हैं काम के सिलसिले में। और इसके अलावा उन उनसे जो है वो आपस में मशवरे कर रहे होते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम आ गई है तो उसको सोल्व करने के लिए आपस में मिलजुल के काम कर रहे होते हैं। तो ये चीज़ें बहुत इफ़ेक्ट कर रही होती हैं, ठीक है। अगर आपका लीडर जो है उसकी परसेप्शन जो है उसकी करेक्टरिस्टिक्स बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, उसमें खसूसियात बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, तो आप ऑटोमेटिकली उसके जो एम्प्लॉयज़ होंगे वो ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगे अपने लीडर से, और जितना वो अट्रैक्ट करेंगे उतनी उसकी बात मानेंगे ज़्यादा, ठीक है। और एक अच्छे से फ्रेंडली से माहौल में वो अपना जब काम करेंगे तो ज़ाहिर है काम बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा और होगा, और उसके नतीजे में जो है आपके आउटकम्स बहुत अच्छे मिलेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपका लीडर जो है वही आपको नेगेटिव परसेप्शन है, एक मूड में रहता है, आपसे बातचीत अच्छे से नहीं करता, कोई प्रॉब्लम आ गई उसको आपको अच्छे से अल्टरनेटिव्स नहीं बताता उसके कि क्या अल्टरनेटिव्स हैं या क्या आप डिसीजन ले सकते हैं, बस वो ऑर्डर दे देता है, बस मुझे ये काम चाहिए, तो उसके आप में फिर आउटकम जो होते हैं वो बहुत कम निकलते हैं, ये चीज़ आ जाती है। मतलब अगर आपको सपोर्ट करने वाला लीडर हो तो आप उसके अंदर ज़्यादा अच्छे काम करते हैं। अगर डायरेक्टिव लीडर आ जाता है, डायरेक्टिव लीडर वो लीडर होता है जो आपके वर्क को शेड्यूल कर रहा होता है, आपके वर्क को अच्छे से मैनेज कर रहा होता है और आपके वर्क को जो है स्टेप बाय स्टेप लेके चल रहा होता है, ठीक है। तो ये हर काम को शेड्यूल के मुताबिक लेके जा रहा होता है, ठीक है। आपको गाइडेंस दे रहा होता है, ठीक है, कैसे काम करना है। और सपोर्टिव लीडर होता है जो आपको सपोर्ट कर रहा होता है, एक फ्रेंडली माहौल में रहते हैं आप, रह के काम कर रहे होते हैं, आपकी ज़रूरत का ख्याल कर रहा होता है, आपको वो सपोर्टिव लीडर होता है। और पार्टिसिपेटिव लीडर होता है कि जो आपका एम्प्लॉयज़ के साथ कंसल्ट कर रहा है, उन एम्प्लॉयज़ के साथ बातचीत करता है, अगर कोई डिसीजन लेना है तो एम्प्लॉयज़ की भी सुनता है और उनकी जो उनके माइंड में चल रहा होता है उनकी राय ले रहा होता है हर बात पे, ठीक है, उनसे उनसे सजेशन वगैरह ले रहा होता है, तो ये पार्टिसिपेट लीडर होता है। अचीवमेंट ओरिएंटेशन लीडर में वही होता है कि आप गोल्स को अचीव, एक आपका मोटिवेटेड होता है, मोटिवेटेड लीडर जो होता है वो आपको मोटिवेट करने का काम कर रहा होता है, ठीक है। आपके चैलेंजिंग गोल्स होते हैं उनको देख के वो ये नहीं कहता कि ये तो बहुत चैलेंजिंग है, बल्कि उनको आपको मोटिवेट कर रहा होता है कि आप ये कर सकते हैं, तो आपके जो हाईएस्ट लेवल तक आपकी परफॉर्मेंस को लेके जा रहा होता है वो, ठीक है।
इसमें पाथ गोल लीडरशिप मॉडल में आ जाता है कि आप एम्प्लॉय कॉन्टीजेंसीज आ जाती हैं और लीडर बिहेवियर और लीडर इफेक्टिवनेस बहुत आपके मायने रखती हैं। Directive, super supportive, participative, achievement oriented, ठीक है। ये जो लीडर बिहेवियर है उसका बिहेवियर ऐसा होना चाहिए और उसके बाद आपका लीडर इफेक्टिवनेस उसकी क्या असर निकलेंगे, आप मोटिवेटेड एम्प्लॉयज़ होंगे, ठीक है। अगर आप ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, डायरेक्टिव हैं आप, तो आपके एम्प्लॉयज़ ज़्यादा मोटिवेट होंगे, सेटिस्फाई एम्प्लॉय होंगे और लीडर एक्सेप्टनेस होंगे, ठीक है। तो आपका ज़ाहिर है आप जब आप अच्छे लोगों से अच्छे से बिहेव करेंगे, आप हर चीज़ को, तो वो और लीडर एक्सेप्टेंस होंगे, ज़ाहिर है फिर आपको अच्छे से वो मानेंगे। तो ये चीज़ आ जाती है। आगे हमारे पास आता है डिफाइन कैरिस्मेटिक लीडरशिप। अब हमारे पास कैरिस्मेटिक लीडरशिप क्या होती है? Charismatic leaders have a combination of charm and personal magnetism that contribute to remarkable ability to get other people to endorse to their vision and promote it. अच्छा, इसमें यह होता है कि आप, आप जो करिश्मेटिक लीडर्स होते हैं वो आपके उनमें इतनी एबिलिटी होती है, वो इतने स्किल्ड होते हैं कि लोग उनसे अट्रैक्ट कर सकें। मतलब उनके इतना अच्छा बिहेवियर होता है कि लोग खुद ब खुद उनसे अट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। एक लीडर है, अगर वो अच्छे से बात कर रहा है, आप आपसे एक फ्रेंडली माहौल क्रिएट कर रहा है, तो ऑटोमेटिकली उसके वर्कर्स ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे उससे, ले बजाय उसके कि एक मूड में रहता है और गुस्से से बात कर रहा होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें जो वो उससे ज़ाहिर है फिर लोग ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं होंगे एम्प्लॉयज़ वगैरह, और ज़्यादा उससे दूरी भागेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आ जाती है। मतलब आप अपनी अपनी काबिलियत से, अपनी स्किल से, अपनी बिहेवियर से दूसरे लोगों को अट्रैक्ट कर रहे होते हैं। जब आप अट्रैक्ट कर रहे होते हैं तो फिर ज़ाहिर है एम्प्लॉयज़ होते हैं वो आपके अंडर काम करना पसंद करते हैं। तो ये होते हैं कैरिस्मेटिक लीडरशिप, ठीक है। अब इसके खसूसियात क्या होती हैं कि लीडर्स के अंदर जो आपके कैरिस्मेटिक लीडर्स होते हैं वो सेल्फ कॉन्फिडेंस होते हैं, उनको अपने आप पे यकीन होता है, ठीक है। और जो वो डिसीजन ले रहे होते हैं उनको कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस होता है कि ये मैंने सही लिया है, और उनका कोई ना कोई नज़रिया होता है, ठीक है। और उनके जो स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन होते हैं, ठीक है, इन डैट विजन में, और the image of a change agent, ठीक है। ये सारी चीज़ें उसमें ये नहीं होता, उसमें ये नहीं है कि आप जो कह दिए बस वही करना है, नहीं, अगर किसी और के वर्कर्स के अल्टरनेटिव्स या वर्कर्स का कोई भी भी अगर पसंद आ गया है तो वो उसको अप्लाई करने की इजाज़त दे रहे होते हैं, ठीक है। ये आ गया two types of charismatic leaders आ जाता है, विजनरी आ जाता है और क्राइसिस बेस्ड आ जाता है। विजनरी में क्या होता है, through communication ability the visionary character leader link forward needs and goal to जो, इसमें आप जो है वो आपकी कम्युनिकेशन जो होती है आपकी वो आपका बहुत मायने रख रही होती है, ठीक है, कि आप किस तरह का आपका नज़रिया है, आपका उसको उससे आपका नज़रिए का पता चलता है, ठीक है। फॉलोअर्स होते हैं उनको ज़रूरत होती है कि उनको कोई लीड करे, ठीक है, उन उनकी ज़रूरत को पूरा करे, उनके जो गोल्स होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर उन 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 वो समझाएं आपको, ठीक है, और उन तक पहुंचने के लिए आपको लीड करें। तो आप जितनी अब आप, आपकी अच्छी जितनी अच्छी आपकी कम्युनिकेशन होगी, आप जितने अच्छे से लोगों से बात करेंगे, उतना अच्छा आपका नज़रिए का पता चलेगा कि आपके माइंड में चल क्या रहा है, उतने ज़्यादा लोग आपसे अट्रैक्ट होंगे। अब क्राइसिस बेस्ड जो होती हैं, the crisis based charismatic leaders communication clearly what action needs to be taken and what their consequence will be. अब हमारे पास कैसे कोई किस यानी कि एक्शन की ज़रूरत आ जाता है, आपके कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो उसमें आप कैसे अल्टरनेटिव निकालें कि वो आप उसके नताइज बहुत ज़्यादा अच्छे आएँ, ठीक है, उसके नतीजे बहुत ज़्यादा अच्छे हैं उस प्रॉब्लम्स के, ठीक है। तो इसमें यह आता है, आगे आ जाता है ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर्स। ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर्स ऐसे लीडर्स होते हैं जो कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन को, आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर माहौल को बहुत ज़्यादा अच्छा बना रहे होते हैं। पॉजिटिव परसेप्शन लीडर्स होते हैं, ठीक है। आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन होती है उसको डेवलप कर रहे होते हैं, कम्युनिकेट इन एट विजन, ठीक है, आप अच्छे से कम्युनिकेट कर रहे होते हैं लोगों ने, यानी कि पॉजिटिव परसेप्शन लोग जो होते हैं, ठीक है, वो होते हैं ट्रांसफॉर्मे ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर्स। और ट्रांसैक्शनल लीडर्स जो होते हैं वो आपके वर्कर को मैनेजिंग कर रहे होते हैं, ठीक है। लाइट your performance to reward, इसमें होता है ट्रांजैक्शनल लीडर्स में होता है कि आपको पनिश या रिवॉर्ड सिस्टम की तरफ लेके जा रहे होते हैं। मतलब अगर आपने अच्छा काम किया तो आपको रिवॉर्ड दिया जाएगा, लेकिन अगर आपने अच्छा काम ना किया, आपको आप आउटकम्स अच्छे ना दिए तो आपको पनिश किया जाएगा, ठीक है। तो ये दो किस्म के लीडर्स आते हैं। Transformation leader occurs when a leader change followers in way that lead to trust and motivation towards organization goal. Motivation होता है ऑर्गेनाइजेशन गोल के लिए, ठीक है, आपको मोटिवेट कर रहा होता है। और transformation leader increase subordinates awareness of task significant high performance level. जाहिर है जब आपको अच्छे से लीड कर रहा होगा, आप अच्छे से आपको हर चीज़ के अल्टरनेटिव बता रहा होगा, हर चीज़ को आपको अच्छे से बता रहा होगा, तो आप ज़्यादा अवेयर होंगे और अपनी परफॉर्मेंस लेवल आपका इंक्रीज होगा। Transformation leader makes subordinate aware of their needs for personal growth, ठीक है, development and complementation accomplishment, they motivate subordinate to work for good organization not personal gain, ठीक है। वो ये है कि आपको वो ज़्यादा अच्छे से मोटिवेट कर रहा होगा, आपके जो सबॉर्डिनेट्स होंगे उनको काम के लिए, ठीक है। वो ये नहीं है कि अगर टास्क मुश्किल है तो आपने ये नहीं करना, नहीं, वो उनको ज़्यादा अच्छे से मोटिवेट कर रहा होगा। Transformation leader are the charismatic leaders, वही है ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर जो होते हैं वो करिश्मेटिक लीडर्स होते हैं। विजन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ability to integrate followers support the vision, ठीक है। आगे ट्रांसफॉर्मेशन लीडरशिप आप अगर इसमें डायग्राम में देख लें तो ट्रांसफॉर्मेशन लीडर जो होता है वो बिल्डिंग कमिटमेंट होती है उनकी, ठीक है, क्रिएटिंग अ विजन होता है उनको, कोई ना कोई नज़रिया होता है, communication the communication communicating the vision होता है, ठीक है, कम्युनिकेशन उनकी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, मॉडलिंग द विजन, मतलब उनको हर लिहाज से वो बिल्कुल परफेक्ट होते हैं, ठीक है। अब अब क्रेडिबिलिटी में है the degree to which followers, जिसमें जो फॉलोअर्स आपका लीडर है वो आपका, ठीक है, वो होनेस्ट होता है, कॉम्पिटेंट होता है एंड और इस काबिल होता है कि उससे इंस्पायर हो जाए, क्योंकि उसमें इतनी क्वालिटीज़ होती हैं और इसमें इतनी एबिलिटी होती है कि आप उससे इंस्पायर होते हैं, ठीक है, ये चीज़ आ जाती है इसमें।
आगे है trust as the belief in the integrity character and ability of the of a leader कि आप उसकी लीडर की काबिलियत पे आपको यकीन होता है, ठीक है, उसके उस पर आप अंधाधुन एतमाद कर रहे होते हैं, वो जैसा लीडर कह रहा होता है आप वैसा काम कर रहे होते हैं, उस पर यकीन कर रहे होते हैं, ठीक है। ट्रस्ट आ जाता है इंटीग्रिटी में आप आ जाता है ऑनेस्टी एंड ट्रूथफुलनेस के आप वो ईमानदार होता है, सच्चा होता है। कॉम्पिटेंस में टेक्निकल इंटरपर्सनल आ जाती हैं, ठीक है, टेक्निकल चीज़ों को वो अच्छे से हैंडल कर रहा होता है। और कंसिस्टेंसी आ जाती है, कंसिस्टेंसी में आपका आ जाता है रिलायबिलिटी आती है, predictability and good judgement in handling situation, ठीक है, सिचुएशन को अच्छे से हैंडल कर रहा होता है और हर चीज़ को अच्छे से रिलाई रियलाइज़ कर रहा होता है और प्रिडिक्ट कर रहा होता है, ठीक है। लॉयल्टी में आ जाती है willingness to protect and save face for a person, उसकी लॉयल्टी आ जाती है। उसके बाद हमारे पास ओपननेस आ जाती है, ठीक है। टाइप ऑफ ट्रस्ट आ जाती है, डिटरनेस बेस्ड ट्रस्ट आ जाता है जो कि शॉर्ट टर्म ट्रस्ट होता है। अगर आप किसी चीज़ से डर गए हैं, ठीक है, तो उससे आपका यकीन ख़त्म हो जाता है। या फिर आप आप कह दें कि अगर आपने कोई डरावनी चीज़ अगर मोबाइल में कुछ देख ली है, कोई लिंक वगैरह आपको किसी ने सेंड किया उसे आपने देख लिया तो वो खौफनाक चीज़ थी, तो आपका वो मतलब कुछ टाइम के लिए वो आप, आपका ट्रस्ट जो होता है उससे ख़त्म हो जाता है उस लिंक से। तो आप जब भी कोई और लिंक वगैरह देखेंगे तो आप थोड़ी देर के लिए डर जाएंगे कि शायद ये पहले जैसा खौफनाक ना हो, तो ये चीज़ आ जाती है। नॉलेज बेस्ड ट्रस्ट आ जाता है कि आपके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज होता है, ठीक है। आप trust based on the behaviour predictability that comes from a history of interaction, आपसे लोग इंटरेक्शन कर रहे होते हैं, आपके पास जो होता है वो नॉलेज होता है हर चीज़ का, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन बेस्ड ट्रस्ट आ जाता है कि लॉन्ग लास्टिक होता है आपका, ठीक है। Trust based on an emotional connection between the parties, ये इमोशनल कनेक्शन होता है, कनेक्शन होता है पार्टीज़ के दरमियान, ठीक है, जो कि आप लॉन्ग टर्म चलता रहता है, ठीक है। जैसे आप किसी के साथ काम कर रहे होते हैं, अगर आपने किसी ने साथ शेयर किया है कुछ या बिजनेस में पार्टनरशिप है, तो आपका जो पार्टनर होगा और आप होंगे तो उन आपके दरमियान जो है वो एक ट्रस्ट होगा जो कि लॉन्ग टर्म चलेगा, ठीक है। तो ये था आज का लेक्चर, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अगर किसी चीज़ की समझ नहीं आई तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बाकी मैंने जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी वो आपको मैंने सारी हाईलाइट करके बता दी हैं और, और सारा मैंने आपको एक बार और थॉरली बता दिया है। तो मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।